Welcome to our YouTube channel CITS and I T study point. दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि हम अपने इस चैनल में टेक्निकल टूल्स एंड इक्विपमेंट संबंधित वीडियो के माध्यम से बताते हैं। आज के वीडियो में मैं Measuring और Measuring टूल से रिलेटेड बात करूंगा और Measuring tape और स्टील फुट रूल जो है उस पर हम कैसे measurement करते हैं, किस तरीके से measurement लिया जाता है और स्टील फुट रूल या Measuring tape के क्या-क्या Measuring अंकित होता है और क्या-क्या कैसे पढ़ते हैं, उसके बारे में आज हम इस वीडियो में जानेंगे। तो सबसे पहले बात आती है कि स्टील फुट रूल जो होता है उस पर कैसे measurement पढ़ते हैं और किस तरीके से उस पर measurement अंकित होता है। तो आप देखिए आपके सामने स्क्रीन पर दिख रहा है कि ये जो है स्टील फुट रूल है और इसकी साइज़ की हम बात करें तो ये जो है अभी जो है सिक्स इंच का है और सेंटीमीटर में हम बात करें तो ये पंद्रह सेंटीमीटर का है और मिलीमीटर में बात करें तो ये एक सौ पचास मिलीमीटर का है। ये पूरा इसका जो साइज़ है स्टील फुट रूल का वह एक सौ पचास मिलीमीटर का है, पंद्रह सेंटीमीटर का है। और फुट में बात करें तो ये आधा फीट का है, आधा फुट का है और इंच में बात करें तो ये सिक्स इंच का है। तो स्क्रीन पे देखिए आपको दिख रहा होगा ऊपर में जो है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह पंद्रह तक दिया हुआ है, यानी पंद्रह जो है वह सेंटीमीटर है और उसी के नीचे छः लिखा हुआ है। देखिए पंद्रह के नीचे छः लिखा है तो ये छः इंच है, यानी नीचे के साइड में इंच लिखा हुआ है जो छः इंच तक है और ऊपर के साइड में पंद्रह है तो पंद्रह सेंटीमीटर है। और मिलीमीटर की बात करें तो ये एक सौ पचास मिलीमीटर है, पंद्रह सेंटीमीटर बराबर एक सौ पचास मिलीमीटर होगा, यानी एक सेंटीमीटर बराबर दस मिलीमीटर होता है और सौ सेंटीमीटर बराबर एक मीटर होता है। इससे रिलेटेड भी हम बात करेंगे। तो देखिए ये फ्लेक्सिबल जो है <clears throat> Measuring tape है, अभी जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है ये फ्लेक्सिबल Measuring tape है। इसका यूज जो है ज़्यादातर कारपेंटर वगैरह इसका यूज करते हैं, कारपेंटर के काम में या जो मिस्त्री वगैरह जो होते हैं जो घर बनाते हैं वो लोग इसका यूज करते हैं। दस फीट तक इसकी लंबाई होती है और ये फ्लेक्सिबल Measuring tape होता है। देखिए हम स्टील फुट रूल से measurement कर रहे हैं तो ये पूरा एक फीट यानी बारह इंच करके देखिए छः का डबल, यानी जो हमारा स्टील फुट रूल है उसके डबल का जो है वह एक फीट करके रेट से दिखा रहा है यहाँ पे। तो ये पूरा measurement कैसे लिया जाता है इससे रिलेटेड हम बात करेंगे अपने इस वीडियो में। <clears throat> वीडियो पूरा देखिएगा बिना स्किप किए, आपको अच्छे से समझ में आएगा कि measurement क्या होता है और किस तरीके से स्टील फुट रूल पे measurement करते हैं। यदि आप ITI कर रहे होंगे या engineering वर्क कोई सा भी होगा जिसमें measurement से रिलेटेड बात आती है तो ये छोटी-छोटी चीज़ें जो है जानकारी होना चाहिए। तो आपको देखिए जो है स्टील फुट रूल सामने दिख रहा होगा और इस पे measurement पूरा स्पष्ट दिख रहा है। और ये जो है स्टेनलेस स्टील का बना हुआ है स्टील फुट रूल और ये फ्लेक्सिबल जो Measuring tape है यह टीन का बना है, एक फीट वहाँ पे है। देखिए एक फीट से ये दो फीट हो गया। एक फीट से दो फीट होने के बीच की जो दूरी हम काउंट करेंगे तो एक दो तीन चार पाँच ये ऐसे करके बारह होगा। बारह इंच बराबर एक फीट होता है। वहीं हम अभी आपको स्क्रीन पे दिखा रहे हैं काउंट करके कि जो है बारह इंच बराबर एक फीट होता है। तो ये दो से यानी एक से दो की तरफ हम चलेंगे तो ये जो है बारह इंच होता है। और नीचे के साइड में जो है सेंटीमीटर इसमें दिखा रहा है, ये तीस जो है तीस सेंटीमीटर है, तीस चालीस पचास करके ये सेंटीमीटर है। और देखिए आगे ये देखिए ये सौ हो गया, सौ सेंटीमीटर बराबर एक मीटर हो गया, ठीक है, सौ सेंटीमीटर बराबर एक मीटर। और इस मीटर को हम कैसे दिखाएंगे तो हमारे पास जो है बड़ा वाला Measuring tape भी है, जिसका यूज जो है बड़ी बड़ी दूरी को measurement करने के लिए किया जाता है। ये राउंड में गोल करके रखा जाता है और ये पचास फीट तक का मेरे पास है। और मीटर में देखिए किस तरीके से जो फ्लेक्सिबल है, ये जो है ये दस फीट तक के साइज में है, दस फीट तक के साइज में है ये। और इसका यूज ज़्यादातर जो है कारपेंटर वगैरह करते हैं। और बड़े वाला जो है Measuring tape, उस पर हम एक फीट को किस तरीके से और मीटर को किस तरीके से दिखाते हैं, सेंटीमीटर और मीटर में क्या संबंध होता है वह इसमें दिखेगा, जो अभी आपको स्क्रीन पे दिख रहा है Measuring tape. इसमें मीटर और सेंटीमीटर से रिलेटेड भी देखिए पीछे के साइड में ये इस तरीके से यहाँ दो मीटर लिखा हुआ है। और ये दस बीस करके आगे बढ़ेंगे जब हम तो वह सेंटीमीटर इधर आके सौ सेंटीमीटर बराबर एक मीटर यानी दो मीटर से देखिए ये दो मीटर है और ये दस बीस तीस चालीस ऐसे करके बढ़ेंगे पचास साठ सत्तर नब्बे के बाद ये सौ का मतलब हो गया ये तीन मीटर। इस तरीके से आप अच्छे से रीडिंग पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। तो मीटर में दूरी देखना होगा हमें, और ज़्यादा दूरी होगा तो इसका यूज करेंगे, छोटा दूरी रहता है तो ये स्टील फुट रूल से measurement करते हैं, यानी सात एम एम, आठ एम एम, दस एम एम देखना होगा। दस एम एम का मतलब हो गया कि दो से तीन के बीच की दूरी जो है वह दस एम एम हो जाएगी, पाँच से छः के बीच की दूरी दस एम एम हो जाएगी। नीचे में इंच में लिखा है, तीन से चार तक जाएंगे हम तो वह एक इंच हो जाएगा। और यही जो है इंच से एम एम में कैसे कन्वर्जन किया जाता है आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। एक इंच बराबर पच्चीस दशमलव चार एम एम, दो इंच बराबर पचास दशमलव आठ, तीन इंच बराबर छिहत्तर दशमलव दो, ऐसे करके पूरा आपको स्पष्ट दिख रहा है। देखिए स्क्रीन पे इंच से एम एम में कैसे बदला जाता है वो चीज़ें आपको अभी स्क्रीन पे पीछे में इस पे स्टील फुट रूल पे दिख दिया रहता है, वो आप देख लेंगे। और ये याद होना चाहिए कि एक इंच बराबर मिलीमीटर में पच्चीस दशमलव चार मिलीमीटर होता है, दो इंच बराबर पचास दशमलव आठ होता है। वो चीज़ें इसमें स्पष्ट दिखाई देती हैं।
ये फ्लेक्सिबल Measuring tape है और इससे जो है आराम से स्ट्रेट दूरी, कोई भी लंबी दूरी फुट में measurement करना होता है तो ये दस फुट तक का होता है, दस फुट का measurement करना होगा तो इसका यूज हम करते हैं। उससे ज़्यादा की दूरी हमें measurement करना है तो वो जो अभी हम आपको दिखा रहे थे बड़ा वाला Measuring tape यूज करते हैं। और कम दूरी measurement करना होता है तो हम साधारण रूप से स्टील फुट रूल से भी काम कर सकते हैं। ये देखिए 150 लिखा है तो ये 150 सेंटीमीटर है और ऐसे 150 सेंटीमीटर और ऊपर में देखिए पाँच रेड कलर में ये 150 सेंटीमीटर जो अभी चीज़ें हम दिखा रहे हैं वो सेंटीमीटर में है। और ये जो छः दिख रहा है ऊपर में वह जो है फुट है, ऊपर में फुट दिया हुआ है। ये 200 मीटर के ऊपर जो है आपको दिख रहा होगा रेड कलर में सिक्स सेवन, दो सौ सेंटीमीटर है, उसके ऊपर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि सिक्स सेवन लिखा हुआ है रेड कलर से। सिक्स सेवन का मतलब हो गया कि छः फीट सात इंची, और छः फीट सात इंची से जब आगे आएंगे आठ नौ दस ग्यारह और बारह, यानी ये सात फीट हो गया। उधर जो है अभी आप देख रहे थे कि ये दो सौ जो है वह दो सौ जो है वह सेंटीमीटर है, दो सौ सेंटीमीटर मतलब दो मीटर, दो मीटर के ऊपर सिक्स सेवन लिखा है रेड कलर से। सिक्स सेवन का मतलब हो गया कि छः फीट सात इंची, और छः फीट सात इंची के बाद यदि हम आगे बढ़ते हैं
तो उसके बाद देखिए आपको स्पष्ट दिखेगा कि छः फीट सात इंची के बाद जब हम आगे बढ़ेंगे तो छः सात के बाद होगा अस्सी का मतलब हो जाएगा छः आठ और इक्यासी का मतलब हो जाएगा छः नौ। ऐसे जो है छः फीट सात इंची, आठ इंची, नौ इंची, दस इंची, ग्यारह इंची और आगे जाके हो जाएगा बारह इंची, यानी जो है सात फीट हो जाएगा। देखिए तिरासी चौरासी ऐसे करके है, चौरासी का मतलब होगा ये पूरा सात फीट। इस तरीके से हम measurement करते हैं।
यहाँ पे जो है मीट, मीटर, सेंटीमीटर और फीट और इंच सब कुछ दिखा जा, दिखाया जा रहा है। आगे बढ़ेंगे तो इसी तरीके से जब हम आगे बढ़ते हैं तो ये हो गया आठ फीट, आठ फीट हो गया। और ये दो सौ पचास सेंटीमीटर, दो सौ पचास सेंटीमीटर का मतलब हो गया कि ढाई मीटर हो गया, यानी दो मीटर और आधा मीटर, ढाई मीटर हो गया। और ढाई मीटर, ढाई मीटर का मतलब देखिए दो सौ पचास सेंटीमीटर। और इस तरीके से फिर जब हम आगे बढ़ेंगे तो पूरा measurement आपको मिलेगा। ये पूरा जो है इसका लेंथ दस फीट तक का है और ये आठ तीन ऊपर लिखा है, दो सौ पचास के ऊपर आठ तीन लिखा है, यानी आठ फुट तीन इंची। दो सौ पचास सेंटीमीटर को यदि हम इक्वल करेंगे फुट में तो आठ फुट तीन इंची होगा, आठ फुट चार इंची, आठ फुट पाँच इंची, आठ फुट छः इंची, आठ नौ, आठ दस, आठ ग्यारह के बाद फिर देखिए अब नौ आ गया, आठ ग्यारह के बाद नौ, यानी नौ फुट पूरा टोटल हो गया। इस तरीके से दस फुट तक का होता है पूरा। तो इस पे भी measurement अच्छे से आप समझ गए होंगे जो चीज़ें हम अभी आपको बता रहे हैं। अब ये देखिए ये जो है पूरा ये भी वैसे ही देखिए ये सात जो है फिट है, सात फीट, और इधर में है जो सेंटीमीटर में measurement लिखा हुआ है दस, बीस, तीस, चालीस, पचास करके, और रेड कलर में आके जो है वह मीटर में हो जाएगा, यानी तीन मीटर हो गया ये, तीन मीटर, चार मीटर। तो अभी जो चीज़ हम आपको बता रहे थे फ्लेक्सिबल वाला जो होता है ये स्टील रूल है। स्टील रूल पे measurement जो है वह पूरा, ये स्टील रूल छोटा साइज़ का है, यानी सिक्स इंच का है और एक सौ पचास एम एम।